खुशी, खुशी मांसिक है, इसे बाहरी चीजों में नहीं, बल्कि खुद में तलाशे, हर किसी की खुशी की परिभाशा अलग-अलग हो दिये, इसका सन्मान करेगी, जीवन में छोटी-छोटी चीजों में खुशी-खोशने की कोशिश करे, लगातार तनाव में रेकर अपना मांसिक संतुलन न बिगडने दे, खेल, मनुरंजन, गायन, परियतन, नुर्ध्य और पढ़ने के लिए कुछ समय दे, अपनी दिन्चरिया का गुलाम बनकर जीवन का आनन्द लेने की इच्चा को खतम न होने दे, आपके पास जो कुछ है उसी में संतुष्ट रहे, यूँकि सब कुछ वैसा नहीं होता, जैसा आप चाहते हैं, जीवन में कश्ट और परेशानिया लगी रहती हैं, इनकी मातरा कैसे कम करें, तो जानिए, जीवन को सकारात्मक दुरुष्टी से देखे, भविशा में होने वाले बदलावों की चीन्ता किये बिना बदलाव को अपनाने के लिए तैयार रहे, भविशा की चीन्ता से वर्तमान को खराब न करने दे, अपने मन पसंद काम में व्यस रहे, अपनी पीडा का फायदा उठाए बिना दुसरों की पीडा को समझने का प्रयास करें, इससे आपका दुख अपने आप कम हो जाएगा, अपने आपको भागय शाली समझे, और भागय को दोश दिये बिना, दुसरों से अपनी तुन्ना या बराबरी करके जीवन का आनंद ले, किसी से बहुत जादा उम्मिदे न रखे, ताकि आपको निराशा न हो, अपनी चिंताए, अपने दुख, अपने तकी सिवित रखे, उन्हें साजा न करे, हर चीज, हर अउसर, हर पल का अनंद ले, अपने अंदर मोजू शम्ताव को पैचाने, अपने आप पर यकीन रखो, आप जो भी करते हैं, उसे परिणाम की चिता किये बिना, उशलता पुर्वग, नगन से और प्रसनता पुर्वग करे, जो चीजे आपको पसंद न हो, उन्हें नजर अन्दाज करे, दूसरों की खुशी में खुश रहे, अपने जीवन में होने वाली अच्छी और बुरी घटनाओं के लिए दूसरों को जिमेदार न टहराए, अपने जीवन में खुशी के फल का बाइस को खुमाते रहे, प्रिष्टे मजबूत रखे, अपनी सामान्य दिंचर्या को छोड़ दे और कभी-कभी सामान्य से हट कर कुछ करे.